जबो कश्मीर के अरंतनाग में आतंकियों ने पुलिस चौकी पर हमला कर पांच पुलिस कर्मियों के हतियार लूट लिये हैं आतंकियों ने पुलिस कर्मियों को बचाफ का कोई मौका नहीं दिया और कथित तौर पर उन्हें बंधक बना लिया आतंकी ने पुलिस कर्मियों की पांच ट्राइफले, मैगजीन और कार्टूस लूट कर फरार हो गए लापरवाही परतने और आतंकियों के आगे हतियार डालने वाले पांचों पुलिस कर्मियों को हिरासत में ले लिया गया है इसके साथ ही सी आर पी अफ और पुलिस के एक संयुक्त दस्ते ने आतंकियों को पकड़ने के लिए पूरे इलाके में तलाशी अभियान चारी कर दिया है आपको बता दे कि बीते दस दिनों में दक्षिंट जम्व कश्मीर में पुलिस कर्मियों से हतियार लूटने का यह दूसरा मामला है इसे पहले आतंकियों ने 8 अक्टूबर को पुल्वामा जिले के तुमहल हाल गाउं में पुलिस कर्मियों से सरकारी राइफले लूटने की कोशिश की थी जिस दौरान एक पुलिस कर्मी की मौद भी हो गई थी कश्मीर के हालाद दिन बदिन बिगड़ते जा रहे हैं आतंकियों के होसले इतने बुलंद है कि वो पुलिस कर्मियों के हदियार भी लूटने लगे हैं देखते री डी बिलाएफ